Hello friends, technical with Urvashi channel में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए क्रोम की एक लेटेस्ट अपडेट लेकर आई हूँ। गूगल ने हाल ही में अपने क्रोम ब्राउज़र में एक एक्सटेंशन ऐड किया है, जिसकी हेल्प से हम रिसेंटली सर्च किए गए डेटा को आसानी से दोबारा सर्च कर सकते हैं। जैसे हमने किसी ब्राउज़र में कुछ डेटा सर्च किया, अब हम वही डेटा किसी दूसरे ब्राउज़र में सर्च करना चाहते हैं, तो उसके लिए हमें उस डेटा को कॉपी पेस्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बस आपको रीसेंट सर्च पर क्लिक करना होगा और आपके सामने लास्ट टू डेज़ की सर्च हिस्ट्री की लिस्ट शो होने लगेगी। तो यह सब कैसे होगा, चलिए मैं बताती हूँ। सबसे पहले हम क्रोम ओपन करेंगे, फिर टॉप राइट कॉर्नर में जो यह तीन डॉट्स बने हैं इन पर क्लिक करेंगे। यहाँ एक्सटेंशन में जाकर विजिट क्रोम वेब स्टोर पर क्लिक करेंगे। अब सर्च बॉक्स में रीसेंट सर्चेस लिखकर एंटर करेंगे। जैसे ही हम एंटर हिट करेंगे, हमें फर्स्ट नंबर पर ही रीसेंट सर्चेस का एक्सटेंशन दिखाई दे जाएगा। इस पर क्लिक करके ऐड टू क्रोम कर देंगे। इससे क्रोम की एक्सटेंशन लिस्ट में रीसेंट सर्चेस एक्सटेंशन ऐड हो जाएगा। अब हम गूगल में कुछ सर्च करते हैं। अब से लेकर लास्ट टू डेज तक के सर्च डेटा को हम इजीली किसी दूसरे सर्च इंजन या ब्राउज़र में सर्च कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अभी हमने जो भी सर्च किया था वह हम यूट्यूब पर सर्च करना चाहते हैं, तो इसके लिए यहाँ का सभी डेटा तो हम यूट्यूब में पेस्ट नहीं करेंगे, क्योंकि ऐसा करने के लिए हमें गूगल की सर्च हिस्ट्री देखनी होगी और उसमें हमारा बहुत टाइम वेस्ट हो जाएगा। तो जैसे हमें यूट्यूब में अपना रीसेंट डेटा सर्च करना है, तो यूट्यूब ओपन करके सर्च बॉक्स में राइट क्लिक करेंगे, यहाँ रीसेंट सर्चेस पर क्लिक करेंगे। तो जैसे ही हम रीसेंट सर्चेस पर क्लिक करेंगे तो लास्ट टू डेज का सभी सर्च डेटा यहाँ शो हो जाएगा। यहाँ हमें जो भी टॉपिक यूट्यूब में सर्च करना है आसानी से उस पर क्लिक करके कर सकते हैं। अगर यही डेटा हमें बिंग में सर्च करना है तो बिंग ओपन करके उसके सर्च बॉक्स में राइट क्लिक करके रीसेंट सर्चेस पर क्लिक करने पर हमें लास्ट टू डेज की ओल्ड सर्च हिस्ट्री यहाँ शो हो जाएगी। देखिए, यहाँ हमें वह सभी टॉपिक शो हो रहे हैं जो हमने गूगल के सर्च इंजन में किए थे।
Friends, recent searches extension हमें क्रोम और मोजिला फायरफॉक्स दो ब्राउज़र्स में देखने को मिलता है, जहां इस एक्सटेंशन को ऐड करके हम इस फैसिलिटी का एडवांटेज ले सकते हैं। टेक्नोलॉजी से रिलेटेड ऐसी और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल Technical with urvashi को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।